Hi friends, this is Poonam Kashyap, welcome to my channel history made simple. तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और देखते हैं पहला सवाल। बट उससे पहले आप लोगों को याद दिला दूं कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और हाँ, नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाइए ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फिर से आ गया ये खतरनाक वाला हमारा। तो आजकल वीडियो की शुरुआत ही हमारी इसी से हो रही है, क्या बात है। चलिए कोई नहीं, अरेंज कर लेते हैं जल्दी से। तो प्रथम शिलालेख जो है वो पशु बलि की निंदा करता है, तो इसका हो जाएगा चार नंबर। दूसरा जो है छठा शिलालेख, ये आम नियंत्रण के बारे में है इसमें। और आठवां शिलालेख जो है ये अशोक की तीर्थ यात्राओं का उल्लेख करता है। और तीसरा शिलालेख जो है वो राजकीय अधिकारी अधिकारियों को धम्म यात्रा पर जाने का निर्देश देता है। तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। निम्न में से कौन सा कथन मौर्य प्रशासन के संबंध में असत्य है? पहला है मौर्य प्रशासन में सत्ता का केंद्रीकरण था। दूसरा, इस काल में इस काल में पहली बार राजनीतिक एकता देखने को मिलती है। तीसरा, इस काल में उपधा परीक्षण द्वारा अधिकारियों की नियुक्ति होती थी। और चौथा है अर्थशास्त्र में राज्य सप्तांग सिद्धांत में आठवें अंग के रूप में मित्र को भी जोड़ा है, जो कि सरासर गलत है। तो हमारा ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, यही असत्य है। तो चलिए अगला देखते हैं। तो पहला है, इसे सम्मिलित करना है एज you see. तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला का हो जाएगा फ्रेंड्स पुरोहित का राजा का परामर्शदाता, और पौर का हो जाएगा नगर का अधिकारी, अंतवर्षिक का हो जाएगा फ्रेंड्स अंतपुर का रक्षक, और प्रशास्त्र का हो जाएगा पुलिस विभाग का अध्यक्ष। तो इस हिसाब से हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। तो प्रथम समिति जो है ये उद्योग एवं शिल्प कार्य का निरीक्षण ये देखती है। तृतीय समिति जो है वो जन्म मरण का विवरण रखना इसका काम है, ये होगा। और पंचम समिति जो है वो निर्मित वस्तुओं के विक्रय का निरीक्षण करती है। और छठी समिति जो है वो बिक्री कर वसूलना इसका काम था। तो यहाँ पे थोड़ा मैंने गंदगी मचा दी है, बट कोई बात नहीं, आप लोग ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो इसका सही हो जाएगा। तो चलिए अगला देखते हैं। तो अगला है, एक तरफ जो है धर्म प्रचारक है और उन्होंने कहाँ कहाँ धर्म प्रचार किया उसके बारे में दिया गया है। तो धर्म रक्षित का है अपरांतक, महादेव का महेश मंडल, तीसरा रक्षित का है वनवासी, और चौथा सोन का है महाराष्ट्र। तो फ्रेंड्स इसमें जो सम्मिलित नहीं है वो हमें बताना है। तो ये जो डी है सोन का महाराष्ट्र, ये गलत दिया हुआ है, यहाँ पे हो जाएगा सुवर्ण भूमि, ठीक है।
सुवर्ण भूमि। नोट कर लीजिए आप लोग। तो चलिए अगला देखते हैं, इसे भी सम्मिलित करना है। तो पहला का हो जाएगा फ्रेंड दंडपाल, जनता की जान माल की सुरक्षा करने वाला अधिकारी। दूसरा है दुर्गपाल, देश के भीतरी भागों में स्थित दुर्ग की रक्षा करने वाला अधिकारी। और तीसरा है दौवारिक, राजा के राजप्रसाद की सुरक्षा एवं आवश्यकताओं की पूर्ति करने वाला अधिकारी। और सेनापति, सैन्य विभाग का उच्च अधिकारी। ये बिल्कुल अरेंज है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो होगा फ्रेंड्स वो सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अशोक के शिलालेखों में तेरहवां शिलालेख सर्वाधिक महत्वपूर्ण शिलालेख है। यह शिलालेख हजारा जिले से प्राप्त हुआ है। तो फ्रेंड्स ये पहला दूसरा बिल्कुल सही है दोनों के दोनों, तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर ए जो होगा कूट का, ए और आर दोनों सत्य तथा आर ए की सही व्याख्या भी करता है। तो चलिए अगला, निम्न में से कौन सा कथन मौर्य काल में अर्थव्यवस्था के लिए असत्य है? पहला है मौर्य प्रशासन में सिंचाई पर विशेष ध्यान दिया जाता था। दूसरा है राज्य की ओर से सिंचाई के समुचित प्रबंध को सेतु बंध कहा जाता था। तीसरा है जूनागढ़ अभिलेख से पता चलता है कि पुष्यगुप्त ने सिंचाई के लिए सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था। और चौथा है इस काल में सिंचाई कर उपज का एक बटा आठ से एक बटा चार भाग होता था। तो फ्रेंड्स ये आखिरी वाला जो है वो असत्य है, कॉज ये जो था ये एक बटा पाँच से एक बटा तीन था। ठीक है, ये इसका सही है। चलिए अगला, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में उल्लेखित मौर्यकालीन मुद्राओं में माशक किस प्रकार का सिक्का होता था? पहला है यह केवल सोने का बना होता था, दूसरा यह केवल चांदी का बना होता था, तीसरा यह चांदी एवं तांबा दोनों का बना होता था और आखिरी है यह केवल तांबे का बना होता था। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह केवल तांबे का बना होता था। चलिए अगला देखते हैं। मौर्य काल में बैंकिंग सुविधा नहीं थी। उसके बाद है मौर्य काल में रुपया उधार देने की प्रणाली प्रचलन में नहीं थी। तो फ्रेंड्स ये दोनों ही सही है, पहला और दूसरा, बट जो आर है वो एक ही सही व्याख्या नहीं है, तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। मौर्यकालीन व्यापार वाणिज्य के संदर्भ में कहा गया कौन सा कथन असत्य है? इस काल में व्यापार स्थल एवं जल दोनों मार्गों से होता था। इस काल में एग्रोनोमई नामक अधिकारी मार्ग निर्माण का कार्य देखता था। तीसरा है आंतरिक व्यापार नदियों के मार्ग से भी होता था। और चौथा है कौटिल्य ने जल मार्ग की अपेक्षा स्थल मार्ग को अधिक महत्वपूर्ण माना है। तो फ्रेंड्स इसमें जो असत्य वाला है वो ऑफ कोर्स हमारा ये आखिरी हो जाएगा डी नंबर, क्योंकि इसका उल्टा है बिल्कुल। कौटिल्य ने जल मार्ग को ज़्यादा महत्वपूर्ण माना है स्थल मार्ग की अपेक्षा। ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। तो चलिए अगला देखते हैं।
सम्मिलित करना है इसे। तो रूपा जीवा का हो जाएगा फ्रेंड्स स्वतंत्र रूप से वैश्यावृत्ति का जीवन ये, और प्रवरण का हो जाएगा फ्रेंड्स एक प्रकार के सामूहिक समारोह, वार्ता का हो जाएगा कृषि पशुपालन एवं वाणिज्य के लिए संयुक्त शब्द, और अदेव मात्रक का हो जाएगा फ्रेंड्स बिना वर्षा के ही अच्छी उपज देने वाली भूमि। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी जो होगा इस हिसाब से कूट का सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। मौर्यकालीन सामाजिक व्यवस्था के लिए कौन सा कथन असत्य प्रतीत होता है? पहला, कौटिल्य ने वर्णाश्रम व्यवस्था के महत्व को स्वीकार किया है। दूसरा, कौटिल्य ने वर्णाश्रम व्यवस्था की रक्षा राजा का कर्तव्य माना है। तीसरा है, कौटिल्य ने शूद्रों और मलेच्छों में अंतर स्पष्ट करते हुए शूद्रों को आर्य कहा है। और आखिरी है, कौटिल्य शूद्रों को दास बनाए जाने की अनुमति देता है। तो फ्रेंड्स जो असत्य वाला है वो ऑफकोर्स हमारा ये ऑप्शन नंबर डी होगा, सॉरी इसका ऑप्शन नंबर डी होगा, कौटिल्य शूद्रों को दास बनाए जाने की अनुमति देता है, ये असत्य है। चलिए अगला देखते हैं। मौर्यकालीन स्त्रियों के विषय में कौन सा कथन असत्य है? पहला, स्मृति काल की अपेक्षा इस काल में इनकी स्थिति अच्छी थी। दूसरा, इस काल में पुनर्विवाह एवं नियोग प्रथा नहीं थी। तीसरा, घर से बाहर नहीं निकलने वाली स्त्रियों को अनिष्कासिनी कहा जाता था। और चौथा, सती प्रथा का कोई प्रमाण नहीं मिलता है। तो फ्रेंड्स इसमें जो हमारा असत्य वाला है वो ऑफ कोर्स ये हमारा ऑप्शन नंबर बी होगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो होगा, इस काल में पुनर्विवाह एवं नियोग प्रथा नहीं थी, ये गलत है क्योंकि थी। तो चलिए अगला देखते हैं। अशोक ने पांचवें स्तंभ लेख में अपना कौन सा शाश्वत संदेश दिया है? पहला है, स्वयं जीवित रहने के लिए पशु हत्या ना करें। दूसरा, पशु पक्षियों की हत्या करना प्रकृति को क्षति पहुंचाना है। तीसरा, एक जीव को दूसरा जीव ना खिलाया जाए। और चौथा है, पशु पक्षियों का विनाश आत्मघातक है। तो फ्रेंड्स इसका जो सही वाला आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, एक जीव को दूसरा जीव ना खिलाया जाए। चलिए अगला, मौर्यकालीन वैवाहिक संबंध के विषय में कौन सा कथन असत्य है? पहला, इस काल में आठ प्रकार के विवाह का प्रचलन था। दूसरा, इस काल में दहेज प्रथा काफ़ी प्र, का काफ़ी प्रचलन था। तीसरा, इस काल में प्रजापत्य विवाह धर्मीय विवाह के अंतर्गत नहीं आता था। और आखिरी, ये विवाह के लिए माता पिता की अनुमति आवश्यक थी। तो इसमें जो असत्य है फ्रेंड्स वो है हमारा ऑप्शन नंबर सी, इस काल में प्रजापत्य विवाह धर्मीय विवाह के अंतर्गत नहीं आता था। अब मैं थोड़ा प्रजापत्य विवाह के बारे में आप लोगों को बता दूं कि ये एक्चुअली था क्या। तो इसमें ना कन्या की अनुमति के बिना उसकी शादी जो है वो अभिजात्य वर्ग के वर से करवा दिया जाता था, इसे ही प्रजापत्य विवाह कहा जाता था। तो आप लोग इसे नोट कर लीजिएगा, मैं फिर से बोल देती हूँ, इसमें कन्या की अनुमति के बिना उसका विवाह अभिजात्य वर्ग के वर के साथ, लड़के के साथ करा दिया जाता था, जिसे प्रजापत्य विवाह कहा जाता था। तो चलिए अगला, होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। मैं ज़्यादा जल्दी नहीं बोल रही हूँ, शायद हो भी सकता है, बट जल्दी जल्दी बहुत सारे क्वेश्चंस है करवाने को, तो इसलिए मैं थोड़ा फास्ट फास्ट कोशिश कर रही हूँ। तो चलिए देखते हैं। श्रेणी व्यवस्था से राज्य को क्या मुख्य लाभ होता था? पहला, इनके माध्यम से माल का सुस्थिर उत्पादन एवं आपूर्ति सुनिश्चित रहती थी। दूसरा, इनके माध्यम से रोजगार एवं उचित मजदूरी का विनियम होता था। तीसरा, श्रेणियां राज्य को कर वसूलने में भी सहायता प्रदान करती थी। और आखिरी है, इनके माध्यम से उत्पादित माल की गुणवत्ता का भी विकास होता था। तो फ्रेंड्स, इसमें जो मुख्य लाभ है वो है ऑप्शन नंबर सी, कर वसूलने में, ठीक है, ये कर वसूलने में भी सहायता प्रदान करती थी। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अशोक के बारहवें शिलालेख में सात वाहनों का उल्लेख मिलता है। दूसरा है, जैन परंपरा के अनुसार सिमुक ने बौद्ध एवं जैन दोनों प्रकार के मंदिरों का निर्माण करवाया था। तो हमें बताना है कि इसमें सही वाला कौन सा है। तो फ्रेंड्स, इसमें ऑप्शन नंबर बी जो होगा केवल दो, ये सही है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। समस्त प्राचीन भारतीय धर्म ग्रंथों, मूल पाठों एवं विधि संबंधी पुस्तकों में ब्राह्मण फांसी अथवा मृत्यु दंड से मुक्त रखे गए थे। दूसरा है, दाय भाग जो उत्तराधिकारी संबंधी एक प्रबंध है, बारहवीं शताब्दी के जीमूत वाहन द्वारा लिखी गई थी। और तीसरा, अर्थशास्त्र अपराध एवं दंड का विवरण देता है तथा मृत्यु दंड के विभिन्न प्रकार बताता है। तो इसमें हमें बताना है कि कौन सा वाला सही है फ्रेंड्स। तो ये पहला, दूसरा, तीसरा, ये तीनों ही सही है, तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। जेम्स प्रिंसेप द्वारा अशोक के अभिलेख का अर्थ निकालने के सूत्र द्विभाषीय प्रलेखों से मिले जो संबंध थे। पहला, ब्राह्मी तथा चित्रलिपियों से, दूसरा ब्राह्मी तथा अरमाइक से, तीसरा ब्राह्मी तथा ग्रीक से और चौथा ब्राह्मी तथा कीलाक्षरों से। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका सही हो जाएगा ब्राह्मणी तथा ग्रीक से। चलिए अगला देखते हैं। मौर्यकालीन राजाओं ने धार्मिक आधार पर गांवों का दान नहीं किया। दूसरा, भूमिदान के विरुद्ध कृषकों ने विद्रोह किया। तो फ्रेंड्स, इसमें जो पहला वाला है वो सही है और दूसरा जो है वो गलत है, तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो सही हो जाएगा। ए सही है किंतु आर गलत है। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। तो मैं ऐसे ही आती रहूँगी आप लोगों के लिए back to back important question answer लेके। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then tata, bye bye, take care.